भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया। साल भर से क्रिकेट से दूर चल रहे भारत के दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज धोनी अब भारत की ओर से मैदान पर नज़र नहीं आएँगे। हालाँकि धोनी अभी आईपीएल खेलते रहेंगे। इस बात की घोषणा खुद धोनी ने वीडियो शेयर कर दी है। वहीं अब धोनी के संन्यास लेने के बाद से ही फैंस के दिमाग में इस बात की चिंता सता रही है कि धोनी अब क्या काम करेंगे। खबरों के मुताबिक धोनी ने अपना फ्यूचर प्लान पहले से ही बना लिया था। उन्होंने बचपन से ही अपने सपने सजा लिए थे और वो पढ़ाई में भी काफ़ी अच्छे थे। आज हम आपको धोनी के फ्यूचर के बारे में बताते हैं। आपको बता दें, धोनी ने साल 2004 में बांग्लादेश के खिलाफ अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत की थी। उसके बाद साल 2008 में रांची स्थित सेंट जेवियर्स कॉलेज में वोकेशनल स्टडीज़ के तहत office administration and secretarial practice course में बैचलर की डिग्री पाने के लिए 2008 में दाखिला लिया था। लेकिन वो क्रिकेट में काफ़ी ज़्यादा बिज़ी थे, जिसकी वजह से वो छः में से एक भी सेमेस्टर पास नहीं कर पाए। खबरों के मुताबिक एक बार धोनी ने छात्र छात्राओं से मुलाकात के दौरान कहा था कि वो पढ़ाई में अच्छे नहीं थे। वो दसवीं और बारहवीं में भी कम नंबरों से पास हुए थे। धोनी ने बताया कि उन्होंने ग्यारहवीं में पहली बार क्लास बंक की थी। साथ ही वो बोर्ड परीक्षा में भी रांची से बाहर क्रिकेट खेलने जाते थे। आपको बता दें, धोनी को इंडियन टेरिटोरियल आर्मी में नवंबर 2011 में लेफ्टिनेंट कर्नल की रैंक दी गई। उसके बाद उन्होंने कहा था कि वो भविष्य में ज़िम्मेदारी निभाने को पूरी तरीके से तैयार है। इसके ज़रिए उनका आर्मी में काम करने का सपना पूरा होगा। वहीं धोनी ने बताया कि वो बचपन से फौजी बनना चाहते थे। धोनी रांची के कैंट एरिया में अक्सर घूमने चले जाते थे, लेकिन किस्मत को कुछ और मंजूर था। वो फौज के अफसर नहीं बन पाए और क्रिकेटर बन गए। गौरतलब है कि धोनी अब तक 90 टेस्ट मैच खेल चुके हैं। इसके अलावा 350 एक दिवसीय और 98 टी ट्वेंटी मुकाबलों में उन्होंने भारत का नेतृत्व किया है। टेस्ट मैच में धोनी ने छह शतक लगाए हैं। वहीं वनडे में धोनी के नाम 10 शतक दर्ज है। वहीं वो इंडियन टेरिटोरियल आर्मी में लेफ्टिनेंट कर्नल भी है। अब वो भविष्य में ये ज़िम्मेदारी पूरी तरह से निभाकर अपने बचपन का सपना पूरा कर सकते हैं।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।